हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। आज का आपका टॉपिक है reticuloendothelial system, B pharmacy first semester, human Anatomy and physiology, unit number 3। और ये टॉपिक और भी जगह है, नर्सिंग वगैरह में, बीएससी वगैरह में, तो लेक्चर को ध्यान से सुनना। सिर्फ 5 मिनट में मैं आपको पूरा reticuloendothelial system समझा दूंगा। 5 मिनट का कंसेप्ट है छोटा सा।
अगर आपको और वीडियोस देखनी है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है, नोट्स डाउनलोड करने हैं, तो मैंने टेलीग्राम की या फिर वेबसाइट की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप जाके विजिट कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
तो देखो, reticuloendothelial system या फिर आप शॉर्ट में बोल लो res system. ओके, इसके और भी कई नाम है, जैसे tissue Macrophage system और mononuclear phagocytic system. अब ये दोनों नाम क्यों रखे गए, लेक्चर के एंड में मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको क्लियर हो जाएगा। अभी फिलहाल आपको इतना याद रखना है, res system, reticuloendothelial system. Okay, तो अगर आपसे कोई पूछे कि reticuloendothelial system को एक लाइन में डिफाइन करो, तो आपको बोलना है system of cell which have high phagocytic property. ऐसा सेल, ऐसा सिस्टम ऑफ सेल जिसमें फेगोसाइटिक प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा हो। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं कि फेगोसाइटिक प्रॉपर्टी होती क्या है। जैसे यहाँ पर है Macrophage, Macrophage की सेल है ये, और यहाँ पर अपनी बॉडी में कोई बैक्टीरिया आया, ठीक है, ये मान लो बैक्टीरिया है, तो ये Macrophage की सेल क्या करेगी, इस बैक्टीरिया को इंगल्फ कर लेगी। इंगल्फ मतलब खा जाएगी, और किस प्रॉपर्टी से खाएगी, फेगोसिटिक प्रॉपर्टी से। फेगोसाइटोसिस बोलते हैं हम, जब Macrophage बैक्टीरिया को इंगल्फ कर लेता है तो उसे हम बोलते हैं फेगोसाइटोसिस। ओके, तो res system को आप क्या बोलोगे, system of cell which have high phagocytic property. ऐसा सिस्टम सेल का जिसके पास फेगोसाइटिक प्रॉपर्टी बहुत ज्यादा हो। ठीक है, तो अब देखते हैं कि ये Macrophage बनती कैसे। तो देखो पहला नाम क्या है, Macrophage आ गया। ठीक है, अब टिश्यू वगैरह भी बताता हूँ, एंड में दोनों नाम आपको याद हो जाएंगे गारंटी। चलो, तो हमें इतना पता लग गया कि res system में ऐसा सिस्टम होता है सेल का जो कि फेगोसाइटिक प्रॉपर्टी रखता है, मतलब इंगल्फ करने की प्रॉपर्टी रखता है फॉरेन पार्टिकल को, जैसे बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया। अब देखो ये बनता कैसे है। तो देखो हमें इतना तो पता है कि जो ब्लड की सेल्स है, जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, ये सारी बोन मेरो में ही बनती है। तो चलते हैं बोन मेरो के पास। मैंने पूछा बोन मेरो से कि आप क्या प्रोड्यूस कर रहे हो, तो बोन मेरो बोलता है कि मैं प्रोड्यूस करता हूँ मोनोसाइट। मैंने कहा चलो ठीक है। बोन मेरो ने क्या प्रोड्यूस कर दिया, बोन मेरो ने मोनोसाइट को प्रोड्यूस कर दिया। अब आप पूछोगे सर ये बोन मेरो होती क्या है, तो जो लंबी लंबी बोन्स होती है ना अपनी बॉडी में, उनके नीचे वहां पर बोन मेरो प्रेजेंट होता है, और वही जो है आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स बनाता है।
ठीक है, तो बोन मेरो ने क्या बनाया? बोन मेरो ने प्रोड्यूस किया मोनोसाइट। अब देखो, जब कभी इन्फ्लामेशन हुआ, जब कभी भी हमारी बॉडी को हार्म पहुंचा, नुकसान पहुंचा, तो होता क्या है, ये मोनोसाइट जो है ब्लड में आ जाता है। ठीक है, जैसे मान लो ये एम फोर मोनोसाइट है और जब भी इन्फ्लामेशन हुआ तो ये मोनोसाइट जो है मैंने आपको एरो करके बता रखा है कि ब्लड वेसल में आ गया। ठीक है, तो bone marrow produce monocyte clear है, और during inflammation this monocyte goes into blood circulation. Okay, तो आप देख रहे हैं कि जब इन्फ्लामेशन होता है तो ये मोनोसाइट जो है ब्लड वेसल में आ जाती है, ब्लड के सर्कुलेशन में आ जाती है। ठीक है, उसके बाद ये जाती है टिश्यू के पास कि कहां पर इन्फ्लामेशन हुआ है, इसलिए ये जाती है टिश्यू के पास। टिश्यू का मतलब आप जानते हैं ग्रुप ऑफ सेल, इस तरह से सेल का ग्रुप है जहां पे इन्फ्लामेशन हुआ है और यहाँ पे पहुंच जाता है ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू Macrophage. Macrophage बोलता हूं, टेंशन वाली बात नहीं है, मैं आ गया हूं। ठीक है, तो देखो यहाँ पर टिश्यू पे पहुंच रहा है, कौन पहुंच रहा है? Macrophage पहुंच रहा है। ठीक है, तो देखो tissue Macrophage system क्लियर है। अब देखो क्या होगा नेक्स्ट, देखो आप टिश्यू तक आ गया अपना मोनोसाइट। तो देखो जैसे ही मोनोसाइट टिश्यू में आया, अब टिश्यू में उसको क्या मिलेगी? मैच्योरिटी मिलेगी और फेगोसिटिक प्रॉपर्टी मिलेगी। तो मोनोसाइट ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू टिश्यू में आया और टिश्यू में उसको क्या मिल रहा है? एक तो मैच्योरिटी और एक फेगोसिटिक प्रॉपर्टी। मतलब मोनोसाइट जो है डेवलप हो रहा है, मैच्योर हो रहा है और उसमें फेगोसिटिक प्रॉपर्टी भी आ रही है। फाइनली ये जो मोनोसाइट है after maturation, after gaining phagocytic property, ये जो है कन्वर्ट हो जाता है Macrophage में। यहाँ पे मैंने लिखा है now this monocyte finally converted into macrophage. कब कन्वर्ट हुआ? जब इसमें मैच्योरिटी आ गई, फेगोसिटिक प्रॉपर्टी आ गई। ठीक है, तो सिंपल सा है, जो बोन मेरो है उसने मोनोसाइट बनाया, वो मोनोसाइट ब्लड सर्कुलेशन से थ्रू होते हुए टिश्यू के पास गया, टिश्यू में उसको मैच्योरिटी और फेगोसिटिक प्रॉपर्टी आई, टिश्यू से निकलने के बाद हमने उसको बोला ये Macrophage है, और ये Macrophage जो है डिफरेंट पार्ट में जाता है हमारी बॉडी के। Now this macrophage spread into different parts of body. ठीक है, तो यहां तक सारी प्रोसेस क्लियर है आपको। अब देखो आगे इसके फंक्शन क्या क्या है। सबसे पहला फंक्शन है participate in inflammation and healing. Inflammation और हीलिंग में पार्टिसिपेट करता है। दूसरा है डिफेंस अगेंस्ट द बैक्टीरिया। मैंने आपको बोला जैसे कोई बैक्टीरिया आया तो Macrophage क्या कर लेगा, उसे फेगोसाइट कर लेगा।
थर्ड है पार्टिसिपेट इन इम्यून सिस्टम। एक बात बताओ, जब बैक्टीरिया को इसने खा लिया तो बैक्टीरिया हमें नुकसान ही नहीं पहुंचाएगा, तो ये हमारे इम्यून सिस्टम में भी पार्टिसिपेट कर रहा है एक तरीके से। फोर्थ है रिमूव ऑल डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, प्लेटलेट्स। जो पुरानी आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, प्लेटलेट्स है, उनको रिमूव करने का काम भी ये सिस्टम करता है, that is known as R E S system. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। तो बस इतना ही लिखना है आपको res system में। सबसे पहले बोन मेरो ने मोनोसाइट बनाया, वो मोनोसाइट कहाँ गया, देखो यहाँ पर, वो मोनोसाइट ब्लड सर्कुलेशन में गया, ब्लड सर्कुलेशन में होते हुए वो टिश्यू के पास पहुंचा और टिश्यू में उसकी मैच्योरिटी हुई और फेगोसिटिक प्रॉपर्टी आई उसके पास। जब वो टिश्यू से निकला तो अब वो मोनो, अ, मोनोसाइट नहीं रहा, अब वो Macrophage हो गया। ठीक है, सीधी सी बात है, बोन मेरो ने मोनोसाइट प्रोड्यूस किया, ये मोनोसाइट ब्लड सर्कुलेशन में आके टिश्यू के पास आया, टिश्यू में इसके पास मैच्योरिटी आई, फेगोसिटिक प्रॉपर्टी आई, और इसके बाहर निकलने के बाद अब जब वो टिश्यू से बाहर निकलेगा ना तो उसमें मैच्योरिटी भी आ गई और फेगोसिटिक प्रॉपर्टी भी, तो अब हम उसे मोनोसाइट नहीं कहेंगे, अब उसे हम क्या कहेंगे, Macrophage कहेंगे। और ये Macrophage डिफरेंट पार्ट्स में जाएगा हमारी बॉडी के और ये सारे फंक्शन करेगा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, आप इसे अच्छे से लिख सकते हैं। तो अगर किसी को भी डाउट है तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, किसी को किसी अदर टॉपिक से भी डाउट है तो वो भी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर किसी का भाई बंधु रिलेटिव नीट की प्रिपरेशन कर रहा है तो मैंने biology class 11 12th, chemistry class 11 12th की क्विक रीजन सीरीज और क्वेश्चन प्रैक्टिस भी यहाँ पे कराई है, क्लास 10th के साइंस के लेक्चर भी यहाँ पर है, तो ज़रूर सजेस्ट करना अपने कजन्स को, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा उनके लिए। Have a nice day, thank you.